हेलो फ्रेंड्स कुक वी दरजनी में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेर करने जा रही है और इंच पॉपसिकल की रेस्पी जिसे हम घर के समान से बना के तियार करेंगे कोई भी फालतू का खर्चा ऐसा नहीं होगा जिसके लिए आप को मार्किट जाना पड़े फ्रेंड्स बहुत ईजिली आप यह घर पे बना के तियार कर सकते हैं और गर्मियों के शुरुवात तो हो गई है आपको और आपके बच्चों को यह पॉपसिकल बहुत पसंद आएंगे आप इसे बहुत कम समय में बना के तियार कर सकते तो चलि आदा क्वान्टिटी में बनानी है तो उस हिसाब से पाणी ले सकते हैं अब इस पानी में हम दालेके 6 चमच चीम बचलि तो चीनी आप अपने टेस्ट के कवाटनि कम्या जादा ले सकते हैं आप पिसी हुई चीनी ले सकते हैं लेकिन जो आइस क्रीम है वो तो मीठी ही अच्छी लगती है अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चीनी को अच्छी तरह घोलने के बाद अब मैं इसमें एड़ कर दूँगे आधा कप गुलकॉंडी तो मैं यहाँ पे औरेंज फिलेवर का गुलकॉंडी यूज़ कर रही हूँ इस बहुत ही टेस्टी यह हमारी औरेंज पॉप्सिकल बन के तियार होंगी बिल्कुल एकदम बजार जैसी तो यह हमने अच्छी तरह से निक्स कर लिया है हमने यहाँ पर इस तरह के आईसक्रीम मोल्ड ले लिये हैं यह आपको मार्किट में आसानी से मिल जाएंगे अब ह मैं इस तरह से कवर कर दूँगी मैं पॉप्सिकल को आठ से दस घंटे के लिए फ्रीजर में रख दूँगी जिससे की अच्छी तरह सेट हो जाएंगे आप चाहें तो ओवरनाइट पे इनको फ्रीजर में रख सकते हैं आठ से दस घंटे फ्रीजर में रखने के बाद मैंने इने निकार लिया है आप देख सकते हैं पॉप्सिकल अच्छी तरह से जम गए है अब मैं इसे पांच मिनट रूप टेंपरेचर पे आने दूँगी उसके बाद ही हम इने डिमोल्ड करेंगे आप चाहें तो पानी में इसके तियार है एक दब मार्केट जैसा हम इस तरह पॉप्सिकल को रखते जाएंगे बहुत ही टेस्टी पॉप्सिकल बनके त्यार होते हैं तो देखी हम ने सभी ओरेंज पॉप्सिकल को निकाल लिया है बहुत ही आस सानी से ही निकल घाती है आप भी रेस्पी जरूर ट्राइब करें आपको और आपके बच्चे को रेस्पी बहुत पसंद आएगी और अगर आज की रेस्पी पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर जरूर कर दे और चैनल पे नहीं है तो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल बटन क तो प्रेस कर दें लेटस्ट वीडियो के अपडेट के लिए तो मिलते हैं इसी तरह की टेस्टी और हेल्दी रेस्पी के साथ